हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है। हमारे पास स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात चल रही थी, जनरल सा इंट्रोडक्शन मैंने अभी तक दिया था। आज एक टॉपिक है बॉर्न openhiemer सन्निकटन या बॉर्न openhiemer approximation, जो किसके अंदर आता है, आणविक स्पेक्ट्रा के अंदर आता है। देखो ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। जैसे हमारे पास किसी परमाणु के लिए परमाणविक स्पेक्ट्रम होता है, वैसे ही किसी अणु के लिए आणविक स्पेक्ट्रम होता है। ये बात हमको पता होनी चाहिए। अब बॉर्न openhiemer क्या होता है? देखो सबसे पहली बात, किसी भी अणु की ऊर्जा, किसी भी अणु में चार प्रकार की ऊर्जा पाई जाती है। कौन कौन सी? एक तो ट्रांसलेशन एनर्जी, एक तो होती है स्थानांतरण ऊर्जा। स्थानांतरण ऊर्जा कैसे? कि एक अणु दूसरे अणु को ऊर्जा स्थानांतरित कर रहा है तो वो स्थानांतरण ऊर्जा। एक होता है इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा। अब ये इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा क्या होती है? किसी अणु में अलग-अलग ऊर्जा स्तर होते हैं। जैसे किसी अणु में अलग-अलग ऊर्जा स्तर होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन रहते हैं। किसी अणु में अलग-अलग ऊर्जा स्तर होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो इन इलेक्ट्रॉनों के कारण जो ऊर्जा होती है ना, वो इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा, तो हम उसे लिख रहे हैं ई ई एल ई सी। ठीक है। एक हमारे पास होती है कंपन ऊर्जा, वाइब्रेशनल एनर्जी। वाइब्रेशनल एनर्जी कैसे होती है? कोई अणु है वो कंपन कर रहा है, कंपन कर रहा है, तो उसके कारण जो ऊर्जा उत्पन्न हो रही है वो कंपन ऊर्जा या वाइब्रेशनल एनर्जी। ठीक है। और एक होती है रोटेशनल। रोटेशनल यानी कि कोई अणु है वो अपने एक्सिस पे घूम रहा है, जैसे पृथ्वी घूमती है ना, ऐसे अपने एक्सिस पे घूम रहा है, और अपने अक्ष पे घूमने के कारण उसमें जो ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, जो एनर्जी उत्पन्न हो रही है, वो हमारे पास होती है घूर्णन ऊर्जा। ये चार प्रकार की ऊर्जा होती है। ठीक है। लेकिन इसमें से ये वाली ऊर्जा को हम नगण्य मान लेते हैं, ट्रांसलेशन को, तो केवल तीन ऊर्जा बची। कौन कौन सी? एक तो इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा, एक वाइब्रेशनल ऊर्जा या वाइब्रेशनल एनर्जी, और एक रोटेशनल एनर्जी यानी कि घूर्णन ऊर्जा। इसमें सबसे ज्यादा होती है इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा।
ठीक है, उसके बाद होती है कम वाइब्रेशनल, और सबसे कम जो होती है वो होती है रोटेशनल। ठीक है, सबसे ज्यादा होती है इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा, उससे कम होती है वाइब्रेशनल, और सबसे कम होती है रोटेशनल होती है। ठीक है, अगर हमारे पास दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर हैं, ठीक है, दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर हैं, और अगर हम मान ले, जैसे अगर हम मान लें कि ई दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर है और एक ऊर्जा स्तर में हमारे पास एनर्जी क्या है, E E L C plus E vibrational plus E rotational, और उच्च ऊर्जा स्तर में या दूसरे ऊर्जा स्तर में हमारे पास जो एनर्जी है वो हम क्या मान लेते हैं, इसको ई बार से लिख देते हैं। समझ में आ रहा है? देखो ये हमने बार से क्यों लिखा, दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर हैं जिसमें हमने इन एनर्जियों को बांट दिया, दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर हैं। ठीक है, तो हमको क्या करना है, उनका अंतर निकालना है, उनका अंतर निकालना है। तो उनका अंतर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, उनका अंतर निकालने के लिए सीधी सी चीज हम ये करेंगे, ये जैसे उच्च ऊर्जा स्तर का है तो हमको क्या करना है, इनका डिफरेंस निकालना है। तो हम क्या करेंगे डिफरेंस निकालने के लिए, तो इनका डिफरेंस निकालने के लिए हमको सिंपल सी चीज करनी है। जैसे ये ई डैश है, ई डैश में से ई घटा लेंगे जो इलेक्ट्रॉनिक के लिए है वो, plus E Y E dash vibrational में से ई घटा लेंगे, वाइब्रेशनल में से वाइब्रेशनल घटा लेंगे। ये पता है क्या है, दो अलग-अलग ऊर्जा स्तर है तो हमको उनके बीच का डिफरेंस निकालना है, उसके बीच का अंतर निकालना है और कुछ नहीं, इसलिए टेंशन मत लीजिएगा। और एक ऐसे ही हमारे पास क्या है, रोटेशनल है, रोटेशनल, तो ये हमारे पास निकल के आ जाएगी। ठीक है, तो हमारे पास ये डेल्टा ई की वैल्यू निकल के आ जाएगी, जिसमें डेल्टा ई क्या हो जाएगी, इसमें से इसको घटाएँगे तो जो मान आएगा उसको हम डेल्टा ई से लिख रहे हैं, इसमें से जो घटाएँगे वो हम डेल्टा ई वाइब्रेशनल से लिख रहे हैं, और इसमें से जो घटाएँगे उसे हम डेल्टा ई रोटेशनल से लिख रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, बोर्न openhiemer सन्निकटन हो गया। ये हम ऊर्जा का अंतर निकाल सकते हैं दोनों के बीच में। ठीक है, तो तीन प्रकार की ऊर्जा हमारे पास जनरली है, इलेक्ट्रॉनिक, वाइब्रेशनल और रोटेशनल। इलेक्ट्रॉनिक कैसे होती है, इलेक्ट्रॉनों अलग-अलग ऊर्जा स्तर में रहते हैं, किसी अणु में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अलग-अलग ऊर्जा स्तर में रहते हैं, तो उनके कारण जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा होती है। उसके अलावा जब घूमता है, वो कंपन करता है कोई अणु, कोई कण कंपन करता है तो जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो वाइब्रेशनल, और जब कोई घूमता है अक्ष पे तो वो रोटेशनल। तो ये तीन तीन प्रकार की हमारे पास एनर्जी हो गई, ठीक है। तो इसको ही हम क्या बोल रहे हैं, बॉर्न openhiemer सन्निकटन बोल रहे हैं, ठीक है। अब देखो एक छोटी सी बात है, छोटा सा टॉपिक और है, वो वो भी मैं करवा देता हूँ, ठीक है। वो हमारे पास क्या है, स्पेक्ट्रोमीटर, ठीक है। वो क्या है, स्पेक्ट्रोमीटर। देखो अलग-अलग स्पेक्ट्रोमीटर होते हैं, लेकिन जो बेसिक फंडामेंटल चीजें होती है वो क्या-क्या होती हैं वो हमको यहाँ पे देखना है, ठीक है। देखो सबसे पहले हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको कोई एनर्जी का सोर्स लेना है। एनर्जी का सोर्स क्यों ले रहे हैं, जिससे हमारे पास क्या है, कोई विद्युत चुंबकीय विकिरण निकलेगी, ठीक है। इससे विद्युत चुंबकीय विकिरण निकलेगी, ये हमारे पास क्या है, एनर्जी का सोर्स है, प्रकाश स्रोत है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, एक ट्यूब लेते हैं, एक सैंपल ट्यूब लेते हैं, ये सेकंड ईयर में भी है ये टॉपिक। अब इसके अंदर हम क्या भर लेते हैं, पदार्थ भर लेते हैं। कोई भी पदार्थ जिसका हमें स्पेक्ट्रम निकालना है उसे पानी में घोलो या फिर किसी विलायक में घोलो और इसमें भर दो ट्यूब में। ट्यूब ट्यूब किसी भी चीज़ की बनी हो सकती है, कांच की बनी हो सकती है, क्वार्ट्ज की बनी होती है, किसी भी चीज़ की बनी हो सकती है। बस हमें इसमें एक बात का ध्यान रखना होगा कि जो ट्यूब है वो किसी ऐसे पदार्थ की ना बनी हो जो कि ये आने वाली किरणों को अवशोषित कर ले, जो विद्युत चुंबकीय विकिरण को अवशोषित कर ले, क्योंकि ऐसी स्थिति में हमारे पास सही स्पेक्ट्रम प्राप्त नहीं हो पाएगा, ठीक है। जब हमारे पास ऐसे इसमें से विद्युत चुंबकीय विकिरण निकलती है तो आगे हम क्या लगाते हैं, विश्लेषक लगाते हैं या मोनोक्रोमेटर लगाते हैं। ये हमारे पास सैंपल ट्यूब और ये मोनोक्रोमेटर। मोनोक्रोमेटर क्या है, मोनोक्रोमेटर क्या है, ये एक तरीके का प्रिज्म है, प्रिज्म है या विश्लेषक है जो यहाँ से आने वाली विद्युत चुंबकीय विकिरणों का क्या करता है, विक्षेपण करता है, उनको डिस्पर्स करता है, उनका डिस्पर्सन करता है, एक तरीके से विश्लेषित करता है। अब आगे एक चीज और लगाते हैं हम, उसको हम क्या बोलते हैं, डिटेक्टर। डिटेक्टर देखो प्रिज्म उसी पदार्थ का होगा जिसकी सैंपल ट्यूब बनी होगी, ठीक है। उसके बाद डिटेक्टर, डिटेक्टर क्या करता है, डिटेक्ट करना, संसूचक का काम क्या होता है, डिटेक्ट करना, संसूचित करना, यानी कि यहाँ से जो किरणें निकल के आ रही है उनको डिटेक्ट करता है, डिटेक्ट करता है, पहचानता है, अलग-अलग तरंग दैर्ध्य की किरणों को पहचानता है, ठीक है। और उसके बाद लास्ट में मैं नीचे बना देता हूँ, लास्ट में होता है रिकॉर्डर, ठीक है। लास्ट में रिकॉर्डर क्या काम करता है, जो भी किरणें डिटेक्टर ने पहचानी उनको किसी किसी कागज पे या मशीन पर हमको दिखा देता है। जैसे हमारे पास ईसीजी की मशीन होती है ना, उसमें कागज निकलता है, उसमें इस तरीके की जो है रेखाएँ होती है, जिंदा और आम, ऐसे कुछ होती है <laughs> बोलूँगा नहीं मैं, लेकिन इस तरीके से रेखाएँ होती है, तो वो क्या काम होता है उनका कागज पे, वो रिकॉर्डर रिकॉर्डर का काम करती है, ठीक है। तो वो ही ग्राफ जो वो ही स्पेक्ट्रम होता है जो हमको बताता है कि जो हमारे पास अणु है, मॉलिक्यूल है, उसकी संरचना कैसी है, उसकी स्ट्रक्चर कैसी है, वो ही हमको बताता है, उसके अलावा हमको नहीं बताता। तो हमें इतनी सिंपल सी बात हमको याद रखनी है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, स्पेक्ट्रोमीटर हो जाएगा, जिसमें तीन चार चीजें हैं। एक तो सोर्स है, एक हमारे पास सैंपल ट्यूब है, एक हमारे पास मोनोक्रोमीटर है, एक डिटेक्टर है और एक रिकॉर्डर है। ये पांच चीजें हैं, इनका ध्यान रखना है और अगर कभी पूछा जाए तो ये बना सकते हैं। ये बेसिक सी चीज़ है जो हर स्पेक्ट्रोमीटर में पाई जाती है, ठीक है। तो आज मैंने दो टॉपिक कंप्लीट करवा दिए, क्योंकि कल मैंने थोड़ा बहुत ही करवाया था, तो आज मैंने पूर्ति कर चुका हूँ। तो अब आगे की बात हम कल करेंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ और खुश रहिए और सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखिए लोगों से और कोरोना से दूर रहिए। धन्यवाद।